हाज जी दोस्तों क्या हाल है क्या हाल है I hope you are all doing really really well दोस्तों क्या करने वाले है सर आज हम इस वीडियो में इस वीडियो में मैं आप लोगों को May 2023 exam के CA final के लिए कुछ बहुत सारी बाते बताने वाला हूँ छोटी-छोटी paper for laws are related तो मेरी बात ज़रा ध्यान से सुनिये sorry ये वीडियो लाने में मैंने काफी लेट कर दिया पर मेरे को MTP2 का बहुत समय से इंतजार था और MTP2 आने के बाद मैं आज ही ये वीडियो बना पाया तो मैंने तुरंट ये बना लिया आप लोगों के लिए मेरी बात ध्यान से सुनना sir सबसे बहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ आप लोगों का ABC analysis जो में ट्रेडी तरीक ले है अगर आपके पास मेरे नविम कोई भी बुक का ultimate solution का edition होगा तो last में जो best part of ultimate solution है वहाँ पर आपको ये ABC analysis मिल जाएगा अगर आपके पास मेरी बुक नहीं है तो आप इसको note कर सकते है या फिर आप अपने किसी भी बुक के index में ये mark कर सकते है इसमें भी मैं आपको काफी changes करवाने वाला हूँ जो MTP102 के basis पे समझ आया है दोस्तो बिना किसी डाउट के तीन चाप्टर तो आपका चाप्टर तीन चाप्टर तो बहुत important होते है और ये तीनों चाप्टर कौन से हैं डिरेक्टर्स के चाप्टर है प्लीज ध्यान रखिए तीनों चाप्टर का बहुत detailed और बहुत प्यारा revision मैंने इस बार डाला है जो बहुत अलग तरीके से revise करवाया है वो revision जरूर देख लेना पर पूराना revision वीडियो जिसमें word by word book से पढ़ाया है वो भी आपको follow करना है वो भी कर सकते हो पर ये तीन चाप्टर आपके core important है उसके बाद आप देखोगे inspection inquiry or investigation दोस्तो ये चाप्टर ऐसा है जिन्होंने class भी challenge जाना चाहिए आप लोगों ने इसको definitely category A में रखना चाहिए similarly sir compromise arrangement और amalgamation का भी अगर आप देखेंगे तो वही चीज़े होती है sir 10 section है मुश्किल चैप्टर एक बार ढंग से कर लिया अगर आपका hold आ गया तो चार number का है तो मैं इसको क्योंकि हर एक गंटे में आपको चार marks का effort लग जाता है चार marks मिल जाते है इसलिए मैंने इसको एक category में डाला इसको you should not try to skip it उसके बाद आप companies act यही पे खतम करोगे और companies act खतम करके आप आजोगे SEBI ACT और SEBI LODR में SEBI ACT और SEBI LODR sir वापस आपका 8 से 10 number के questions इसमें से आते हैं माना की थोड़ा बड़ा है माना की जो धाई गंडे लग सकते हैं but it is definitely worth it because it is a very important chapter यही पे मैं आपको एक recommendation दूँगा SEBI LODR को कोशिश करना है exam वाले दिन सुभा करने के लिए क्यों कि सर उसमें बहुत सारे इसे time limit से जो आपको exam hall में याद रखने में थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है तो उसको याद रखने के आप ELODR का आप जो है exam वाले दिन सुभा करना उसके बाद सर अगर आप देखो कि prevention of money laundering act बहुत important है क्योंकि यह 9 number का आ रहा है पिछले काफी समय से it is coming for 9 marks और आपका similarly FCRA सर देखो FCRA तो आप 3 mark का आने लग गया पर क्योंकि FCRA में amendment दो ही है दोस्तों याद करो एक तो तसल पूरा चाप्टर पढ़ लेना बहुत आसाली से हो जाएगा और IBC जरूर कर लेना सर यह सारे आपके category A chapter है सर क्या category A chapter का मतलब यह होता है सबसे पहले खदम कर लू ना category A chapter का मतलब यह होता है हम कुछ भी नहीं चोड़ेंगे हम एकदम शिदद से पढ़ा ही करेंगे और उ यह हम इसको cream time में पढ़ेंगे ताकि exam में मेरे को इसका 100% याद होना चाहिए खास कर के sir prevention of money laundering act क्योंकि sir अगर आप इस बार का RTP में दर्द बचा रहा है sir prevention of money laundering act का इतना annoying question दा और यह सारी चीज़े थी तो यह सारी चीज़े आपने ध्यान रखते हुए sir मैंने A category बनाय मतलब यह अगर आप थोड़े से नींद में पढ़ रहे हो थोड़े से कम efficiency में पढ़ रहे हो चीज़े समझ आ जाएगी या फिर इसका weightage भी exam में कम होगा sir सबसे पहला prevention of operation and mismanagement बहुत चोटू सा chapter अगर आप इसमें 241 और 246 भी पढ़ोगे ना sorry 241 और 244 भी पढ़ोगे न तो भी बहुत हो गया prevention of operation mismanagement का पिछले बार पिछले बार देखो इसका ना chapter कैसा चलता है 004 मारका 004 मारका 004 मारका इसमें November 22 में यह आया नहीं था May 23 में यह तो नहीं आएगा यह चार नंबर के आएगा दो यह option हो सकते है sir पर आपन इतना इतना जादा analysis नहीं कर सकते sir छ और इन company का concept भी बहुत important है sir यह भी आप लोगों ने कर लेना है लेकिन category B में removal of name of companies और companies यह तो अच्छो सी बात है अगर तुम मेरे को बोलोगे तो यह सारी चीज तुम मेरे कमेंट पर बता देना यह सारी चीजह मैं लाइन साह कर गे ना तुम्हारे exam के एक दिन पहले चाप्टर मैं बोल रहा है तुम समझ जाना दो मिनट मतला 15-20 मिनट का सर मिसलेनियस प्रोविजिन जो है नीधी company, dormant company, compounding यह सारे चाप्टर्स आपको करने पड़ेंगे फिर arbitration भी करना और FEMA भी करना है पर सर फेमा की बात कुछ ऐसी है ना, फेमा में इस बार ही आ गया है amendment और मैं बता दू पहले के जमाने में फेमा का वेटेज हुआ करता था दस नंबर का फेमा में जो amendment आया है वो बहुत significant है दो सवाल यहां पर मैं आपको जवाब देना चाहूँगा क्या फेमा का नया revision video आएगा दोस्तो देखो नहीं आएगा पर मेरसे अगर हो पाएगा तो मैं करूँगा पर अल्रेटी फेमा का देट गंटे का और थाई गंटे का revision डला हुए वो आप देखो के ना उससे बहुत अच्छी clarity मिल जाएगी आपको फेमा में amendment आपको अलग से करना पड़ेगा amendment का एक और तरीका बता देता हूँ फेमा का फेमा का पहली पाद हो पहली बात हो अगर आपने किया है अज तक फेमा में में महनत किये ना तो ये मन में मान के चलना फेमा आठ नंबर का तो इस बार आ सकता है सर मेरा गैस है मैं बहुत जादा गलत हो सकता हूँ इंस्टिट्यूट का टाइग लाइन है expect the unexpected so we don't know बट सर आठ नंबर का सकता है और आठ नंबर आप हवा में छोड़ करके नहीं जा सकती क्यूंकि ज़रूरी नहीं है कि जो चाप्टर आप पढ़के गए हो उससे वो question आ वह actual में सर्फ important topics का ही है जहां पर मैंने अगर ECB पढ़ा रहा हूँ तो चोड़ी चोड़ी चीजों में नहीं गुसा जो बड़ी बड़ी बात है वो आमने की है तो वह 10 गंटे का revision important topic ही है समझ लो उतना तो फहमा आप लोगों नहीं कर लेना चाहिए और amendment कर लेना चाहिए फहमा वो B category में सर्फ इसी कारेंट से डाला है क्यों क्योंकि यह थोड़ा ना थोड़ा सा दर्द बन जाता है students के अगर आप देखोगे ना तो फहमा ए काटेगरी में deserve करते है marking के हिसाब से और सी काटेगरी में अगर आप देखोगे winding आप आते हैं sir winding आपका बहुत simple है मैं यह है क्योंकि institute winding up पे नई questions बनाने की नई मेहनत कर रहा है हम चाहते भी नहीं है करो institute हम तो आपके बहुत शुकर गुजा रहे हम तो आपको बहुत मानते है दिलकुल मेहनत करने की सर्वत नहीं है और त्यूसरा sir corporate secretarial practice जो है अब पिछले attempt में sir इन्होंने RTP MTP में बहुत ह आ सकता है पर sir आपको CSP का एक basic knowledge होना चाहिए कि drafting कैसे होता है यह आपको knowledge तब होगा sir अगर आपने ढंग से audit audit किया होगा अपने articleship में वरना इतना कोई खास बात नहीं है क्योंकि bunny bunny सुनो ना bunny कितना भी कर लो कुछ ना घुस्त छूटेगा ना bunny तो point यह सर यह सारी चीज लेकिन इस से जाधा significantly vary मत करना इतनी तो आपको efficiency रखनी ही पड़ेगी अगर आप ढंग से खतम करना चाहते हो चलो आप हर किसी का 1.2 multiply कर लेना पर 1.2 में खतम कर लेना अब सर इतने सारे questions थोड़ी कर पाएंगे हम important question का list भी देता होगे क्या देखो दोस्त अगर मेरे को important question का list पता होती ना कसम से एक एक लाख रुपय मांगता तुमको और देता जरूर एक लाख रुपय लेकर के पर है तो नहीं मेरे पस मैं आपको वो question बता सकता हूँ मेरे question माइंगे जो question जो question अगर आप नहीं करके जाओगे और exam में आ गया ना you will have a tough time and that is our category question sir मैं आपको एक category question मता सकता है और एक category question की मैंने पूरी list बना रखी है description पर आपको link मिल जाएगा telegram channel का उस telegram channel पर आपको ये link मिलेगा telegram channel में आपको हर update मिलते रहेंगे दो चीज़ आपने करना है अगर आपको इसारी महनत पसंदारी है ना दोस्तों वीडियो को like जरूर करना ताकि मेरा motivation बना रहे है तुम्हारे exam तक हर content देने का तुमको और ABC और आपको telegram link join कर लेना है वहाँ पर बहुत content मिलता रहेगा including थोड़े-थोड़े MCQs भी अब सर यहाँ पर देखो यहाँ पर मैंने ABC analysis जो बना रखा है यह नाटक हो रहा है इसका ABC analysis देखो कि अगर आप तो यह May 23 के रिलेवेंट है और यहाँ पर नीचे तक है company's act का पूरा question from question bank है कुछ addendum recent questions अगर add हो है तो वो भी है और पूरा ऐसे पूरा बना हुआ हुआ है यह sheet आपको नीचे description पर मिल जाएगा notes पढ़ना और यह जो questions मैंने ABC mark कर रहा है इसको refine कर रहा है मैंने पिछले attempt से मैंने refine किया है थोड़े हलके questions हटाएं थोड़े difficult question add किये है तो यह refine version जो है इसको refer कर लेना मेरी बात समझे क्या भासर और यह आप लोगों का important question का list है इसका link आपको description पे मिलेगा और पहुत सार चोड़ी चीज़े है जो आते रहेगी आप लोगों को कुछ और चाहिए होगा तो मेरे को जरूर comment पर बता देना मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में तब तक पढ़ते रहो बढ़ते रहो कुछ भी लगे मेरे दो बस comment में बता देना आपके सारे comment मुस तक अपने तसलिक ले नीचे comment में एक बार लिख करके जाओ I will give my 200% in this attempt पहले वाले वीडियो में लिखा भी हो ना फिर से लिख करके जाना दुल से लिखना आवाज आने देना I will give my 200% in this attempt या फिर चाहिए तो ऐसा भी लिख सकते हो क्या बात करतो जान दे देंगे समझे रहो न this is C.H.O.M. Single signing off